हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल रुस्पर टेक पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि पेटीएम में लिंक बैंक अकाउंट का यूपीआई पिन बिना एटीएम के चेंज कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, आप यूपीआई पिन aadhaar card के माध्यम से चेंज कर सकते हैं। दोस्तों, इसे जानने के लिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को Like कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको पेटीएम ऐप को ओपन करना है। पेटीएम ऐप को ओपन करने के बाद आपके पास इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल का आइकन शो होगा, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यूपीआई एंड पेमेंट सेटिंग वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपका जो बैंक अकाउंट लिंक है वो यहाँ पे शो होगा। उसमें से आप जिस अकाउंट का यूपीआई पिन रीसेट करना चाहते हैं या फिर चेंज करना चाहते हैं उस पर आपको क्लिक करना है। लेकिन याद रहे, उस बैंक अकाउंट पर आपका Aadhaar card लिंक होना चाहिए और Aadhaar card पे आपका जो मोबाइल नंबर है वो लिंक होना चाहिए। मेरा जो इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक है इसमें Aadhaar card मेरा लिंक है और बाकी सब में लिंक अभी नहीं बता रहा है, तो मैं इक्विटास स्मॉल फाइनेंस बैंक पर क्लिक करता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर देखिए यूपीआई पिन लिखा हुआ है, यहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन आपको मिल रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको डेबिट कार्ड और Aadhaar card यूज करने का दो ऑप्शन मिलेगा, तो आपको Aadhaar card सेलेक्ट करना है और यहाँ आपको चेक बॉक्स पर क्लिक करके प्रोसीड पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपका जो Aadhaar card है उसका फर्स्ट सिक्स डिजिट आपसे मांगा जाएगा, यहाँ पर आप डालिए। उसके बाद आप प्रोसीड पर क्लिक कीजिए। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके पास इस प्रकार का पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको अपने Aadhaar card के रजिस्टर मोबाइल नंबर पर आए ओटीपी को एंटर करना है। उसे एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट पर आए ओटीपी को एंटर करना है। फिर बैंक ओटीपी को एंटर करने के बाद आपको चार डिजिट का न्यू यूपीआई पिन सेट करना है। यूपीआई पिन को सेट करने के बाद आपको उसी यूपीआई पिन को फिर से डालना है, मतलब कंफर्म करना है और आगे बढ़ना है। आगे बढ़ने के बाद इस प्रकार का एक पेज ओपन होगा। यहाँ पे आपको बताया जाएगा सेटिंग योर यूपीआई पिन, मतलब कि आपका यूपीआई पिन सेट हो रहा है। इसे कंप्लीट हो जाने के बाद आपका यूपीआई पिन सक्सेसफुली सेट हो जाएगा। आप कहीं भी कोई ट्रांजैक्शन करेंगे उस बैंक के द्वारा तो आपको न्यू यूपीआई पिन डालना है।